हेलो जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel naukari tak पे। हम पुनः उपस्थित एक नए वीडियो में। आशा आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और जहां भी होंगे पढ़ाई को लेकर चिंतित भी होंगे और पढ़ते भी होंगे। चलिए आज हम बात करने वाले हैं जितने भी आपके कॉमन प्रश्न है, डाउट है, उस डाउट को लेते हुए, और शायद आप रंजीत सर, उनका कल वीडियो भी आया था, शायद आप जो लोग नहीं देख पाए, मैं तो स्टडी किया, किसी वीडियो को स्टडी करता हूँ, अपना भी दिमाग लगाता हूँ, उस चीज़ को लिखता हूँ। कल रंजीत सर का लाइव डाउट लगभग तिरपन मिनट का लाइव था, उसमें जितने भी आपके प्रश्न थे वो तो नहीं ले पाए, लेकिन चलिए वो हमारे भी गुरु हैं, आईएएस अधिकारी हैं और पूर्व में कभी वो शिक्षा निदेशक भी थे प्राथमिक के। तो इसी कड़ी में जितना भी क्वेश्चन बना उसको मैंने यहाँ लिखा और आपके मन में भी प्रश्न होगा तो बने रहिएगा। लगभग दस प्रश्न, नौ प्रश्न, इसमें आपका जो प्रश्न है, आपका जो नंबर आएगा उस नंबर पे समझ लीजिएगा। जल्दीबाजी कीजिएगा तो हम आपको नहीं समझा पाएंगे, और सबको जल्दीबाजी होता है कि जल्दी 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 जल्दी, मुझे भी लगता है कि जल्दी कोर्स खत्म हो जाए, है ना। चलिए वीडियो में बने रहिए। बिहार शिक्षक भर्ती को लेके है, चूंकि फॉर्म भरने में त्रुटियां आ गई है, किसी के नाम में त्रुटि, किसी के बहुत सारा प्रॉब्लम है, आवासीय जाति आय कब का होना चाहिए, महिला है तो आधार कार्ड में तो उनके पति का नाम है, तो जब फॉर्म भरेगी तो उसमें किसका एड्रेस डालेगी, ये तमाम प्रश्न है। और सब्जेक्ट या स्ट्रीम में क्या लिखे, पासिंग ईयर में क्या डाले, परसेंटेज कैसे निकलेगा, कि कोई बोलता है पंद्रह सौ, कोई बोलता है ऑनर्स बोलता है, डीएलएड वाले खासे परेशान है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेके, सब्जेक्ट में क्या लिखे स्ट्रीम में, ठीक है। ये तमाम प्रश्न का जवाब इस आपको इस एक वीडियो में मिलेगा और मुझे पूर्ण विश्वास है जो मैं वीडियो डाल रहा हूँ आप पढ़ते भी होंगे, ठीक है। प्लेलिस्ट बना दिए naukari tak, यूट्यूब पे सर्च करके प्लेलिस्ट है मैथ का, रीजनिंग का, अच्छे से पढ़िएगा, कहीं आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, और पढ़ते हैं तो बहुत अच्छी बात है। एक छोटा सा मेरा प्रयास है, जितना हमसे होगा हम आपको पढ़ाएंगे। चलिए पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न है आपका, त्रुटि में सुधार कैसे होगा। पहला प्रश्न, त्रुटि में सुधार कैसे होगा। त्रुटि में सुधार का मतलब ये हुआ कि जिसके भी प्रॉब्लम है, जैसे मान लीजिए कोई सीटेट, खासकर सीटेट में बहुत सारा दिक्कत हो रहा है। मान लीजिए सीटेट का आपने फॉर्म भरा था, रिजल्ट भी आ गया, सब कुछ आ गया, इसमें आपके नाम में जो आपका नाम है, आपके नाम मान लीजिए आपका नाम है रमेश है, इस चीज़ को समझिएगा, रमेश आपका ओरिजिनल नाम है, और जब सीटेट का जो सर्टिफिकेट आया उसमें आपका आर ए एम ई के जगह पे आई हो गया, I S H ऐसा लिख के आ गया सर्टिफिकेट में, ये लिख के आ गया। या, या किसी का नाम, जैसे मेरा नाम, जैसे मान लीजिए सोनू है, किसी का नाम सोनू है और कुमार, ऐसे होना चाहिए, सोनू कुमार, ठीक है, सोनू कुमार, यहाँ बीच में स्पेस होना चाहिए, लेकिन गलती से क्या हुआ कि स्पेस छूट गया, एक साथ सोनू कुमार आ गया। तो ऐसा ऐसा भी प्रॉब्लम आया है, या किसी के पिता के नाम में दिक्कत हो गया, ये सब सारी समस्या आपके पास हो रहा है बहुत सारा, या किसी के माता के नाम में या एड्रेस में दिक्कत हो गया, कुछ में कहीं भी दिक्कत हो, यानी त्रुटि बोलते हैं उसको, तो बिल्कुल नहीं घबराएं। आपके लिए एक उपाय है, उपाय यही है, आपके लिए यही उपाय है कि आपका जो मैट्रिक में है, मैट्रिक ध्यान रखिएगा, आपने जो मैट्रिक किया होगा, यानी आपने जो टेंथ किया होगा, टेंथ, उसी के आधार पे आप जब बीपीएससी का फॉर्म भरिएगा तो जो टेंथ में आपका नाम है, आपके पिता का नाम है, इसमें गलती नहीं होना चाहिए, ठीक है, या आपका डेट ऑफ बर्थ है, जन्म, यही इसी को देखते हुए आप बीपीएससी का फॉर्म डालना, बीपीएससी का रजिस्ट्रेशन करना, फिर उसको लॉगिन करके अपना फॉर्म भर देना। लेकिन टेंथ के आधार पे, ये नहीं कि आधार कार्ड के आधार पे। हाँ, त्रुटि हो गया तो उसका एक ही उपाय है, त्रुटि होने पर, यानी त्रुटि त्रुटि जो हो गया है, किसी भी प्रकार का त्रुटि हो, इसका एक उपाय है कि आप कोर्ट से, कोर्ट आपके जिला में जिला कोर्ट होगा, कोर्ट से आप affidavit बना लीजिए, affidavit यानी शपथ पत्र बोलते हैं, ये होना चाहिए आपको फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट का, फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट का बना होना चाहिए, फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट का बना लीजिएगा। आप अपने जिला में जाइए, जो दरभंगा जिला के हैं तो दरभंगा कोर्ट होगा, जो भी जिला में कोर्ट है वहाँ कोर्ट जाइए, वकील से मिलिए और बोलिएगा सर मेरे सीटेट में नाम में गलती हो गया या मेरे इसमें गलती हो गया, जिसमें भी गलती है अच्छे वकील से राय विचार लीजिए। राय विचार लेने के बाद बोलिएगा कि सर हमको शपथ पत्र बनवाना है, यानी कि affidavit बनवाना है, वो भी फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट वाला बनवाना है, तो ये बनवा लीजिएगा। और ये बनवाने के बाद नोट कीजिए, ठीक है, कोर्ट से affidavit यानी जिसको शपथ पत्र बोलते हैं, क्या हाँ तो ले लीजिए ना, बगल से मांग लीजिए, तो तो आपको शपथ पत्र बनवाना है, ठीक है। इसके बाद जब आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे, जब आप डॉक्यूमेंट को जब आप डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे, मान लीजिए मान लीजिए सीटेट है तो सीटेट में नाम में त्रुटि हो गया, तो जब सीटेट का डॉक्यूमेंट आप अपलोड कीजिएगा, चूंकि अपलोड तो करना होगा, ये सीटेट का डॉक्यूमेंट है मान लीजिए, तो इसके साथ में आप affidavit, जो affidavit आपने बनाया है, affidavit यानी शपथ पत्र जो आपने बनाया है, इसको भी एक साथ दुकानदार को बोलिएगा, कैफे वाले को जहां आप फॉर्म भरते हैं, इस दोनों को पीडीएफ बना दीजिए, एक साथ, एक साथ पीडीएफ बना लीजिए, जो भी पैसा ले, एक साथ पीडीएफ बना के इसके बाद ही अपलोड कीजिएगा। यानी जिसमें भी त्रुटि है, जैसे मैं सीटेट में त्रुटि है तो सीटेट के साथ में affidavit इसको लगा के पीडीएफ, इन दोनों का एक साथ पीडीएफ बन जाता है, एक पेज में आपका दोनों आ जाएगा। इसके बाद अपलोड कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। समझ में आ गया? हाँ, मैट्रिक के नाम में दिक्कत है, इंटर के नाम में दिक्कत, तब तो दिक्कत हो जाएगा। आपको कोई भी डॉक्यूमेंट करना है तो मैट्रिक के आधार पर। समझ में आ गया? चलिए दूसरा प्रश्न लेते हैं आपके सामने। विवाहित महिला की समस्या का समाधान क्या है? जो भी बहुत सारी विवाहित महिला है, खासकर जो बिहार की बेटी है, देखिए अदर स्टेट की जो भी महिला है, जो सुनने में आ रहा है अदर स्टेट की महिला, यूपी, बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, केरला, जो बिहार के साथी से या तो अरेंज मैरिज हुआ है या लव मैरिज शादी हुआ बिहार के लड़का से, तो सुनने में आ रहा है उनको आरक्षण ही नहीं दिया जाएगा। इसलिए आरक्षण नहीं दिया जाएगा। आप सुन लीजिए, अगर ऐसा नहीं होता तो सभी डॉक्यूमेंट पिता के यहाँ से क्यों बोल रहा बनाने के लिए? और अदर स्टेट की जो भी महिला है जिनकी शादी बिहार में हुई है, बिहार के लड़के से हुई है, अगर वो सभी डॉक्यूमेंट अपने पिता के यहाँ से बनाएंगी, यानी वो अदर स्टेट की है, अगर यूपी की है तो यूपी से बनाएगी, तो बिहार में आरक्षण कहाँ मिलेगा? बिल्कुल नहीं। हाँ, लेकिन आपको बिहार के पति के आधार पर आपको मौका मिलेगा। अब देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन विवाहित महिला जो बिहार की बेटी है, दरभंगा की बेटी और मुजफ्फरपुर में शादी हो गया, या दरभंगा की बेटी और दरभंगे में शादी हो गया, या बिहार की बेटी, मान लीजिए बिहार की बेटी उसकी शादी यूपी में हो गया, यूपी के लड़का से या दिल्ली के लड़का से, तो वो सभी एलिजिबल है। लेकिन उसकी एक समस्या है, उसकी समस्या क्या है, उस समस्या को देखिए, मैंने भी लिखा है, आपकी समस्या को मैंने कॉपी में नोट किया है। पहला, आपका जितना भी डॉक्यूमेंट है, हम बार बार आपको चिल्ला के बोल रहे हैं कि आवासीय, आवासीय, जाति, आय, आपका जो भी डॉक्यूमेंट लगे, आवासीय, जाति, आय, EWS, जो EWS में आते हैं EWS, और नहीं जो OBC में आते हैं तो उसके लिए एक document OBC non creamy layer बनता है। ये सभी डॉक्यूमेंट आपको पिता के यहाँ से बनाना है। बार बार आपको हम चिल्ला के बोल रहे हैं, पिता के एड्रेस से बनवाना है, पिता के एड्रेस से बनवाना है, यानी अपने मायके से, पिता के एड्रेस से बनवाना है। आप कुछ साथी बोलेंगे कि सर मेरे आधार कार्ड में तो पति का एड्रेस है, फिर भी कोई दिक्कत नहीं, आप बल्ले बल्ले हैं, आप अपने पिता के एड्रेस से आवासीय बनवाइए, जाति भी आपके पिता के एड्रेस से। फिर बोलिएगा सर आय में क्या दे, आय का इनकम क्या दे, तो पति, मेरा तो पति कम, बिल्कुल नहीं, सब पिता का ही देना है। और अगर जो EWS में महिला आती है, <clears throat> आप EWS वाले भी होंगी, जो भी EWS में आते हैं, आर्थिक रूप से जो भी कमजोर है वो भी पिता के एड्रेस से, ठीक है, समझ में आ गया, सभी कुछ पिता के एड्रेस से। अब इसमें कंफ्यूजन आप फट से बोल दीजिएगा कि सर एक कंफ्यूजन मेरे माइंड में चल रहा है कि सर डॉक्यूमेंट में क्या क्या बनवाया, तो कुछ हम बता देते हैं भैया।
जैसे जो जनरल में आते हैं, जो भी जनरल में आते हैं तो उनको तो आरक्षण ही नहीं है, उनको बस आवासीय जीत, आवासीय, चूंकि बिहार का स्थायी निवासी होना चाहिए तो आवासीय तो सभी को लगेगा, general, EWS, CBC, BC two, S C, S T, P S, सभी को आवासीय लगेगा। अब आते हैं EWS, जो EWS में आते हैं इनको क्या क्या लगेगा, तो इनको डॉक्यूमेंट में लगेगा आपको आवासीय, आवासीय, दूसरा, दूसरा आय और तीसरा आय के आधार पे आपका EWS certificate, ठीक है, EWS, ये तीन चीज EWS वाले को लगेगा। उसी प्रकार कोई OBC में आते हैं, OBC बाप हुआ, इसके दो बेटा, एक EBC एक BC2, यानी अत्यंत पिछड़ा, एक दूसरा पिछड़ा वर्ग, ठीक है। तो हम OBC के अंदर ही सभी को ले गए, तो इनको जो डॉक्यूमेंट बनाना है आवासीय बनवाना है, आ से आवासीय, जाति बना लीजिएगा, आय बना लीजिएगा, और तीनों बनने के बाद एक चौथा डॉक्यूमेंट आप बोलिएगा OBC NCL non creamy layer, ये बनवाना है। नोट कर लीजिए, बार बार बोल रहा है। और सभी डॉक्यूमेंट महिला के लिए आपको पति, सॉरी पिता के एड्रेस से, बार बार बोल रहा है, अगर नहीं बनाइएगा आप छट जाइएगा। आप देखिए ना, अब लेटर भी निकल चुका है, देखिए ये लेटर बीस छः को निकला है। और ये जो हमारे उप सचिव है रजनीश कुमार जी, ये सभी जिला पदाधिकारी यानी अड़तीस जिला के डीएम को एक लेटर लिखा और उन्होंने साफ शब्दों में निर्देश दिया कि जाति, निवास, आय एवं क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र यानी ओबीसी एनसीएल निर्गत करने के संबंध में। अब EWS वाले बोलेंगे सर इसमें EWS का तो नहीं है, बिल्कुल नहीं घबराए, EWS भी इसमें आ गया, समझिए आप। देखिए ना लेटर निकला हुआ है, देखिए एक लेटर निकला हुआ है सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा, यहां भी लिखा हुआ है, देखिए ये देखिए पॉइंट, विवाहित या अविवाहित महिला पुरुष दोनों के लिए बोल रहा है, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र जिसको बोलते हैं ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर हेतु जाति, आय एवं निवास प्रमाण पत्र पिता के अस्थायी निवास यानी अंचल से निर्गत होगा। इसी प्रकार सीधे क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र के अस्थायी निवासी होगा। इसका मतलब ये होता है, इस चीज को समझिए आप। पहले तो आवासीय जाति, आय, ओबीसी, एनसीएल, EWS जो भी बनवाना है आपको अंचल, अंचल का मतलब हुआ ब्लॉक से बनवाना है, इस चीज को समझिए। अंचल का मतलब हुआ ब्लॉक, इसी का दूसरा नाम ब्लॉक, और ब्लॉक से किससे बनवाना है तो रेवेन्यू ऑफिसर जिसको राजस्व अधिकारी बोलते हैं उसी से निर्गत होना चाहिए। और विवाहित या अविवाहित जो भी हो, ये सभी डॉक्यूमेंट आपका आपके पिता के अंचल यानी आपके पिताजी का जहां ब्लॉक है उसी ब्लॉक से आपको बनवाना है। बात खत्म है, इसको लेकर चलना है। लेटर निकला हुआ सामान्य प्रशासन विभाग का, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र के संदर्भ में आवश्यक सूचनाएं हैं ये, लेकिन इतना नहीं पढ़ना है, जो मैंने बता दिया इसको गांठ बांध लीजिए।
ठीक है। चलिए एक चीज तो बताया नहीं, ये हो गया, ये आप नोट कर लिए। और उसी प्रकार आपको जो एस सी एस टी में है, एस सी या एस टी में है, उनको आवासीय लगेगा, आ से आवासीय, और एक डॉक्यूमेंट आपका जाति लगेगा बस। जो भी एस सी एस टी में आते हैं उनको आवासीय और जाति दो ही चीज लगेगा। आवासीय तो सभी को लगना है, कोई भी जाति वर्ग को, चूंकि बिहार का स्थायी निवासी उनको होना चाहिए, अदर स्टेट अलाउड नहीं है। चलिए इसी कड़ी में और प्रश्न, तीसरा प्रश्न देखिए, तीसरा सर्टिफिकेट या marksheet क्या अपलोड करूं? सर आपने तो बताया था marksheet का, जैसे सीटेट का ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ था कि सर सीटेट का marksheet अपलोड कर दो और marksheet पर जो सीरियल नंबर वो डाल दो। मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे बहन, वो तो मैं भी जानता हूँ और मेरे कहने पर सभी लोगों ने वीडियो बनाया और वो सही भी है, सीरियल नंबर को ही सर्टिफिकेट नंबर बोलते हैं। लेकिन आप अतुल प्रसाद जी जो बीपीएससी के चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा नहीं चलेगा, अगर सर्टिफिकेट है और सर्टिफिकेट पे नंबर नहीं है तो आपको उसके जगह पे एनए लिख देना है। अब यहां ध्यान दीजिए, मान लीजिए बहुत सारा प्रॉब्लम ये आ रहा है कि देखिए सीटेट का दो चीज होता है, पहला एक marksheet होता है, एक होता है marksheet होता है, आ एक होता है आपको, एक होता है आपको सर्टिफिकेट। दो डॉक्यूमेंट सीटेट, दो, दो डॉक्यूमेंट होता है, एक marksheet एक सर्टिफिकेट। ये सीटेट का डॉक्यूमेंट है जो आप डिजी लॉकर से डाउनलोड कर लीजिए, दो डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो आप बोलेंगे सर marksheet या सर्टिफिकेट क्या अपलोड करें, तो जो भी पास है, जिनको सर्टिफिकेट आया है, जैसे मान लीजिए जिनका भी, जैसे ओबीसी में आते हैं, अगर उनका बिरासी है या बिरासी से ऊपर है तो उनको marksheet और सर्टिफिकेट दोनों मिलेगा। कोई एस सी एस टी में है, उनको बिरासी मार्क्स है या बिरासी से ऊपर है, बिरासी या बिरासी से ऊपर है तो उनको भी दोनों डॉक्यूमेंट मिलेगा। यानी जिनको सर्टिफिकेट मिला है तो वो अपलोड, सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। जब रजिस्ट्रेशन करेंगे बीपीएससी का, अगर गलती हो गया है तो आप सुधार भी कर सकते हैं, आपके पास एडिट का ऑप्शन भी आ गया है। ये मैं गुड न्यूज बता दूं, मैं भी सुधार करूंगा अपने में। तो सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है, ये नहीं, ये नहीं अपलोड करना है। जिनको सर्टिफिकेट आ गया उनके लिए बोल रहा है, आपको फिर से सुधार करना है। इसमें ना गलती मेरी है ना आपकी है, अतुल प्रसाद जी ने जो कहा उनको मानना पड़ेगा। और सीटेट का सर्टिफिकेट अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद आपसे बोलेगा सर्टिफिकेट नंबर क्या है, तो सर्टिफिकेट नंबर तो सीटेट सर्टिफिकेट में है ही नहीं, तो उस जगह पे कैपिटल में एन ए यानी नोट अवेलेबल लिख देना है। समझ में आ गया। अब दूसरा कंडीशन आता है कि सर जिनका सर्टिफिकेट मिला नहीं, और भैया सर्टिफिकेट किनको नहीं मिला? सर्टिफिकेट उनको नहीं मिला जो फेल है। फेल कहने का मतलब ये हुआ, इस चीज को समझिए आप, अब मान लीजिए बिहार में शिक्षक बनना और बिहार में आपको आरक्षण दिया गया, तो आरक्षण दिया गया तो मान लीजिए जो भी जनरल महिला है, जो भी जनरल महिला है फॉर फीमेल, उनको बिहार में मात्र बिरासी पे ही आपको आरक्षण दिया गया। सेंट्रल में तो नब्बे चाहिए, लेकिन मिनिमम बिरासी है, बिरासी से ऊपर है तो वो सभी बिहार में शिक्षक बनने के योग्य हैं। उसी प्रकार जो एस सी एस टी में है या फिजिकली हैंडीकैप्ड है, दिव्यांग है, उनको मात्र पचहत्तर नंबर पे दे रहा है बिहार मौका। तो वो सभी को जब मौका मिला है और डीजी लॉकर पे ऐसे अभ्यर्थी को, ऐसे अभ्यर्थी को सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, बस marksheet होगा। तो वैसे अभ्यर्थी क्या करे, बिंदास, उनके लिए ये गुड न्यूज है। वो क्या करे, वो क्या करे, वो marksheet को अपलोड करना है, वो marksheet को अपलोड करना है। किनको? marksheet को अपलोड करना है। marksheet को अपलोड कर दीजिएगा। अपलोड करने के बाद इसी marksheet पे आपका, इसी marksheet पे आपका सीरियल नंबर होता है। सीरियल नंबर बाएं साइड में ऊपर से होगा, जो नंबर होगा इसी को सर्टिफिकेट नंबर के जगह पे, सर्टिफिकेट नंबर के जगह पे यहाँ पे लिख देना है। जो भी आपका सीरियल नंबर आता है वो आपको लिखना है। ये किनको लिखना है? जिनको सर्टिफिकेट नहीं मिला है, सर्टिफिकेट जिनको नहीं मिला है, जिनको marksheet मिला है तो marksheet के आधार पे marksheet को अपलोड कर देना है। इसके बाद सर्टिफिकेट नंबर के जगह पे सीरियल नंबर जो आता है उसको यहाँ लिख देना है। समझ में आ गया या नहीं आया ये बताइएगा। समझ गए? अपना अपना स्थिति देख लीजिएगा। चलिए चौथा प्रश्न देखिए, आवासीय जाति I E W S O B C non creamy layer कब और कहाँ का होना चाहिए? तो अंचल का होना चाहिए, यानी ब्लॉक का होना चाहिए। ये केंद्रीय नहीं चलेगा, आपको ब्लॉक, अंचल, आप जिस ब्लॉक में आते हैं, विवाहित शादीशुदा हो या जिनकी शादी नहीं हो, वो सभी के लिए ब्लॉक से होना चाहिए। और कब तक का होना चाहिए तो आप नया बनवा लीजिए, क्योंकि बिहार सरकार आपको ऐसे भी चाहती है कि जॉब के नाम पे ठगा जाए, आपको छांटा जाए। तो अभी भी समय है, बना लीजिए, चाहे जो भी पैसा लगे दे के बना लीजिए। पांचवा, महिला पता कहाँ का डाले, महिला पता कहाँ का डाले, इस चीज़ को समझिए। महिला पता कहाँ का डाले, ऐसी महिला है जैसे मान लीजिए बिहार की बेटी है और उसकी शादी हो गई, उसकी शादी हो गई अदर स्टेट में, यूपी के लड़का से, दिल्ली के लड़का से ब्याह हो गई, तो सभी को तो मौका देगा। तो उसके जो आधार कार्ड है उसमें तो पति का एड्रेस हो गया दिल्ली का। बिल्कुल नहीं घबराएं, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। या कोई ऐसे भी विद्यार्थी हैं जो बिहार का बेटा है वो दिल्ली पढ़ने चला गया और दिल्ली का आधार कार्ड बना लिया, उसको भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जब भी आप फॉर्म भरिएगा बीपीएससी का तो आपसे एड्रेस पूछेगा, आपसे एड्रेस पूछेगा, आपसे परमानेंट एड्रेस पूछेगा, परमानेंट एड्रेस पूछेगा, परमानेंट एड्रेस और कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस, कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस पूछेगा। तो आप दोनों एड्रेस में पता है क्या कीजिएगा, दोनों में आप, आप, आपका जो महिला है शादीशुदा, उनके लिए वो पिता का एड्रेस डाल देना, पिता का एड्रेस, पिता का एड्रेस डाल देना, ठीक है। जो भी बिहार की बेटी है और बिहार में शादी हो गया या अदर स्टेट में, सब पिता का एड्रेस डालना, परमानेंट एड्रेस या कोरस्पॉन्डेंट, सब में अपने पिता का एड्रेस। और जो लड़का है वो भी अपने पिता का ही डालेगा, यानी पिता का ही सब कुछ डालना है। आधार कार्ड में अगर एड्रेस चेंज भी हो गया तो भी आपको दिक्कत बिल्कुल नहीं है। समझ में आ गया? चलिए, वीडियो थोड़ा लंबा हुआ होगा, लेकिन प्रश्न है, सीटेट में कम मार्क्स वाले सर्टिफिकेट कहाँ से लाएंगे? तो जिनको आरक्षण मिला, आरक्षण के आधार पर बिहार में शिक्षक बनने वाले हैं, जैसे S C S T P H वाले जिनको पचहत्तर रुपये देगा, तो उनका सर्टिफिकेट तो डिजी लॉकर से डाउनलोड होगा, होगा नहीं, तो वो marksheet अपलोड करेंगे और marksheet का सीरियल नंबर ही सर्टिफिकेट नंबर होता है, वो सर्टिफिकेट नंबर पे अपलोड कर देंगे। जैसे जनरल की महिला है, बिरासी पे है, तो उनको भी सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा डिजी लॉकर से, marksheet मिलेगा तो marksheet को अपलोड करके वो कर देना है। छठा प्रश्न, परसेंटेज कितना पर निकलेगा? बहुत सारे साथी का प्रश्न है परसेंटेज। जैसे मान लीजिए कोई बीएड किए होंगे, ग्रेजुएशन के आधार पर बीएड किए होंगे, ग्रेजुएशन के आधार पर बीएड किए होंगे, तो वहां आपसे पूछेगा कि ग्रेजुएशन में कितना मार्क्स है, ग्रेजुएशन में आपका कितना मार्क्स है, कितना में कितना आया आपसे पूछेगा, टोटल कितना का था। तो जब भी कुल पूछे, कुल मार्क्स कितना का था, तो कुल में आप जितना भी विषय हो, मान लीजिए कुछ साथी बीटेक किए हुए, बीटेक के बाद उन्होंने बीएड कर लिया, या बीसीए के बाद उन्होंने बीएड कर लिया, अदर अदर राज्य से किए हैं, तो वहाँ पे तो किसी का होता है बासठ सौ का एग्जाम होता है। जैसे मध्य प्रदेश के बहुत सारे यूनिवर्सिटी में, जैसे राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, उसमें वहाँ से जो भी बीई करते हैं या बीटेक, तो वहाँ पे लगभग बासठ या तिरसठ सौ टोटल एग्जाम होता है, उसमें आपका कितना आया, तो आपका जो भी कुल हो, जैसे मान लीजिए कोई बीए किए होंगे बिहार से, बीएससी बीकॉम, तो उसका कुल मार्क्स कितने का होता है, पंद्रह सौ का होता है। ऑनर्स नहीं, टोटल पांच विषय का जोड़िए, पांच विषय होता है ना ग्रेजुएशन में बिहार में, तो आपका पंद्रह सौ है, तो पंद्रह सौ पे आपको जितना मार्क्स आया उसका परसेंटेज निकालिए, यानी कुल में लिखना है पंद्रह सौ। आपको बीटेक वाले होंगे या बीई वाले, तो उनका देख लीजिए उनके यूनिवर्सिटी में कितने मार्क्स था। अगर उनका मार्क्स कुल था बासठ सौ, तो आपको कुल में बासठ सौ लेना है, और जितना मार्क्स आया वो लिखना है, और गुने परसेंटेज आपका वो निकाल लेना है। तो यानी परसेंटेज कितना लेंगे आप, टोटल विषय जोड़ लीजिएगा ग्रेजुएशन में, उसके आधार पर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, गर्मी बहुत ज़्यादा है तो थोड़ा मैं पंखा चालू कर लूँ। सब्जेक्ट या स्ट्रीम में क्या डालें, सब्जेक्ट या स्ट्रीम में क्या डालें, ये भी एक बहुत वाइटल रोल है। तो इसका मैं अभी फॉर्म नहीं भरा हूँ, अभी मेरा रजिस्ट्रेशन हो चुका है, इसके बाद हम लॉगिन करेंगे, यूजर नेम पासवर्ड मिल चुका है, मेरे पास भी है तो बता पाएंगे। लेकिन जो भी बीएड वाले हैं, जो भी बीएड वाले हैं, जो बीएड किए हैं, वो सब्जेक्ट आपसे पूछेगा या स्ट्रीम पूछेगा, तो इसमें आपको लिखना है, इसमें आपको लिखना है आपका जो 107 नंबर सब्जेक्ट होता है, 107 नंबर जो सब्जेक्ट होता है, अगर आपका मैथमेटिक्स है तो मैथमेटिक्स लिखना है, किन्हीं का 107 में अगर सामाजिक विज्ञान होना है तो सामाजिक विज्ञान लिखेंगे। उसी प्रकार डीएलएड वाले हैं, डीएलएड वाले हैं, उसी प्रकार डीएलएड वाले हैं तो उनका बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो डीएलएड वाले का अभी हम नहीं बता पाएंगे, इस पर रिसर्च चल रहा है, तो हम बता पाएंगे कि सब्जेक्ट या स्ट्रीम में वो क्या लिखेंगे। तो जहाँ तक मुझे लगता है S nine paper second year में आपका डीएलएड में एस नाइन पेपर होता है, तो शायद एस नाइन पेपर के आधार पर ही आप सब्जेक्ट या स्ट्रीम लिखेंगे। इस पर अभी डिस्कशन चल रहा है, तो इसीलिए फॉर्म अभी दो तीन दिन रुकिए, घबराना नहीं है। पासिंग ईयर क्या डालें, तो पासिंग ईयर जैसे मान लीजिए, मान लीजिए एक होता है सत्र, सत्र मतलब इसको इंग्लिश में बोलते हैं सेशन। सेशन का मतलब होता है, जैसे देखिए, जैसे मान लीजिए कोई अभ्यर्थी बीएड या कोई अभ्यर्थी बीएड किया, बीएड या डीएलएड किया हो, कोई भी किया हो, और उसका जो सेशन है 2018 से 20, <coughs> ये आपका सत्र हो गया, जिसको इंग्लिश में सेशन बोलते हैं। लेकिन आपसे पूछा है कि बीएड या डीएलएड का पासिंग ईयर क्या है। पासिंग ईयर का मतलब होता है कि आपने पास कब किया, आपने पास कब किया, आपको ये नहीं लिखना है। अब मान लीजिए 2018 से 2020 तक है, दो साल में आपने बीएड किया, तो बहुत सारे लड़का पासिंग ईयर में लास्ट का ईयर 2020 डाल देंगे। बिल्कुल नहीं, आपका देखिएगा आपके पास सर्टिफिकेट होगा या सेकंड ईयर का marksheet होगा, उसमें इशू डेट होगा, उसमें इशू डेट किया होगा तो उसमें 2021 होगा। सेकंड ईयर वाला देखना है बीएड या डीएलएड का, तो अगर सेकंड ईयर का marksheet पर अगर इशू डेट अगर 2021 है तो जो 2021 डालना है। पासिंग ईयर का मतलब वो आपने कब पास कर लिया, ठीक है, वो डालना है। चलिए अब एक प्रश्न लास्ट है, अदर स्टेट्स की महिला को आरक्षण मिलेगा? मान लीजिए अदर स्टेट की महिला का मतलब ये हुआ कि मान लीजिए कोई यूपी, हम इस पर बोल चुके हैं लेकिन फिर भी बोल दें, अदर स्टेट की महिला का मतलब ये हुआ, अदर स्टेट्स की महिला, अदर स्टेट्स की महिला, क्योंकि अदर स्टेट तो अलाउड नहीं है दूसरे राज्य का, और उनकी जो शादी है, उनकी जो शादी है बिहार के लड़के से हो गया, तो क्या उनको आरक्षण मिलेगा? बिहार के लड़के से शादी हुई है तो जहाँ तक सुनने में आ रहा है, आपको बुरा लगेगा ये मैं नहीं, ऊपर से देखिएगा, इनको आरक्षण शायद नहीं मिलेगा, आरक्षण नहीं मिलेगा, आरक्षण नहीं मिलेगा। तो ये इनको क्या मिलेगा भाई? तो ये जनरल में आएंगे, जनरल में ही इनको भरना पड़ेगा फॉर्म, ठीक है। चूँकि बिहार का स्थायी निवासी मांगता है, तो आप शादी होने के बाद आए हैं, ये विडंबना है बिहार सरकार की, तो क्या कीजिएगा, बहुत बड़ा दुखद है, लेकिन आपको आरक्षण मिलना चाहिए। लेकिन हमारे चाहने से तो ऐसा होगा नहीं, आपको आरक्षण इसलिए मिलना चाहिए चूँकि आपके पति जो है बिहार के हैं, आपके पति बिहार के हैं और बिहार, बिहार की बहू हो गई, लेकिन क्या कीजिएगा। चलिए देखते हैं भविष्य में क्या होता है।
तो यानी आपके जो जितने भी प्रश्न थे मैंने उसको लेने का प्रयास किया और मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपके सारे डाउट मैंने क्लियर किया है। मैंने बहुत लिखा था, महिला के आधार पे ही सभी डॉक्यूमेंट मायके मायके पे बनेगा, महिला जो भी विवाहित महिला है, आधार कार्ड में पति का एड्रेस है फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए, एक प्रश्न ये भी था कि जो भी छठे चरण में बहाल हुए, चूंकि छठे चरण में अदर स्टेट वाले भी अलाउड थे, यूपी बंगाल कोई भी भर सकते हैं, तो वन टू फाइव में थे। अब वो अब वो सोच रहे हैं कि राज्यकर्मी का दर्जा मिले तो क्या वो फॉर्म भर सकते हैं? तो अभी तक इस पर क्लियर नहीं हुआ, चूंकि अदर स्टेट तो अलाउड ही नहीं है। आप अदर स्टेट के हैं, पिछले बार छठे चरण में 2019 में जो बहाली आई उसमें आपको मौका दिया गया, लेकिन अभी तक मौका आपको नहीं मिला है चूँकि आप अदर स्टेट के हैं। तो जो भी नियोजित शिक्षक है अदर स्टेट वाले वन टू फाइव में बहाल है, लेकिन आप चाहते हैं कि आप नियोजित बन जाए, राज्यकर्मी हो जाए, लेकिन विडम्बना ये है कि वहाँ भी बोल रहा है कि बिहार का स्थायी निवासी हो, और आप बिहार का स्थायी निवासी तो है नहीं, तो इसीलिए आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा और आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच ग्रुप में शेयर कीजिए, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलता रहे। और naukari tak पे आपका क्लास चल रहा है, जिनको भी क्लास करना है तो यूट्यूब, आपका जो अपना यूट्यूब चैनल है, यूट्यूब यूट्यूब पे ऊपर में डालिएगा naukari tak, N A U K A R I. आप कुछ लड़का इसमें भी उल्टा बोलेंगे तो उनकी मर्जी है। naukari tak में जाएंगे, खोलेंगे तो ऊपर में आपको ऊपर में ही होम दिखेगा, वीडियो दिखेगा। जब वीडियो नहीं मिले तो यहाँ प्ले लिस्ट है, जब प्ले लिस्ट पे आप क्लिक कीजिएगा, प्ले लिस्ट पे क्लिक कीजिएगा तो इसमें बहुत कुछ है, यानी गणित, गणित का एक फोल्डर बना दिए है, रीजनिंग का एक फोल्डर बना दिए है, आपको जो भी पढ़ना है वहाँ जाके पढ़ लीजिए। समझ में आ गया? बिंदास पढ़िए, चूंकि हम सिलेक्टेड क्वेश्चन ही आपको पढ़ा रहे हैं। कल हम डाइस पढ़ाए थे पासा, ठीक है। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।